हे हाय एवरीवन और आप लोग कैसे हो? आपके exam की स्टडी कैसी चली हुई है? और जो लोग इस वक्त htet और ctet exam की तैयारी कर रहे हैं, उन लोगों के साथ मैं एक इन्फॉर्मेशन शेयर कर रही हूँ कि कैसे है वो 120 प्लस मार्क्स है वो गेन किए जाए exam के अंदर, चाहे वो ctet हो या htet हो। तो वो कौन से टॉपिक होंगे जिनके थ्रू हम अच्छे मार्क्स है वो improvement कर सकते हैं। और जो जिन लोगों ने अभी तैयारी स्टार्ट नहीं की है उन लोगों को मैं ये कहना चाहूँगी कि अभी भी तैयारी, exam की तैयारी स्टार्ट कर दो, क्योंकि देखो इस exam के अंदर है हमें 90 प्लस मार्क्स कितने भी है वो लेकर आनी है और एक बारी करने के बाद इसे साइड में रखना है, बार बार में हमें इसकी तैयारी नहीं करनी है। और इस exam के अंदर कोई नेगेटिव मार्किंग भी नहीं होती। सबसे बड़ा बेनिफिट तो इस चीज़ का है कि इस exam के अंदर बिल्कुल नेगेटिव मार्किंग नहीं होती। और जैसे जैसे समय बढ़ रहा है इसके अंदर कंपटीशन है वो बढ़ रहा है और exam है वो पहले के कंपेयर में अब हल्का नहीं आने लग गया, अब थोड़ा सा टफ हो गया है। तो इस चीज़ को हमें ध्यान में रखते हुए हम इस कैसे तैयारी करें कि हम एक महीने के अंदर है वो अच्छे से exam की तैयारी कर ले और 120 प्लस मार्क्स लिए जा सकें। और अपने मार्क्स को improvement करने के लिए हम कौन सी ऐसी टेक्निक है वो अपनाएं। तो सबसे पहले मैं ये कहूँगी कि पिछले 5 साल के प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर है उनको जरूर एनालिसिस करें और अपने जो टेस्ट है वो देकर अपने मार्क्स की improvement कर सकते हैं। सबसे पहले जो लोग, जिन लोगों ने अपने नोट्स बनाए हैं उन उनको जो नोट्स है उनको रिवाइज करो और उनको बार बार में रिवाइज करते रहो, क्योंकि देखो नोट्स बनाना ही सब कुछ नहीं होता, उनको रिवाइज करना, उनको बार बार में रिवाइज करके ही हम अपने जो कॉन्सेप्ट है उनको अच्छे तरीके से क्लियर कर सकते हैं और हमारी रिवीजन होनी बहुत ज़रूरी है। तो हम सबसे पहले नोट्स बनाएंगे और नोट्स बनाने के बाद है उनको प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर के थ्रू हम देखेंगे, एनालिसिस करेंगे कि उस जो टॉपिक आपने जो किया है उसके जो नोट्स बनाए हैं उस पर किस किस तरह के क्वेश्चन आए हैं और प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर उन पर ज़रूर लगाएंगे। और जो अगर जिन लोगों का इंग्लिश कमज़ोर है, हिंदी कमज़ोर है, उनको थोड़ा सा अच्छे से उनको टाइम देना पड़ेगा और एक दिन के अंदर एक घंटा, मैं कहूँगी एक घंटा उस सब्जेक्ट को ज़रूर दो जो आपका वीक पॉइंट है, जो आपका वीक सब्जेक्ट है उनको ज़रूर दो। क्योंकि देखो हर हमारे ऐसा ज़रूरी नहीं है कि हमारे हर सब्जेक्ट अच्छे हो, हर किसी की कोई ना कोई वीकनेस होती है, चाहे वो कोई भी सब्जेक्ट ही क्यों ना हो। तो उस सब्जेक्ट को थोड़ा सा अच्छे से हमें तैयारी करनी पड़ेगी और उसको अपना जो नेगेटिव पॉइंट है उसको हमें अपने पॉजिटिव पॉइंट में लेना है और उसको अच्छे से स्ट्रोंग करना है।
और ये सब चीज़ें हैं नोट्स बनाकर पढ़कर ही दूर किया जाएगा। अब एक महीना है तो चार से पाँच घंटे तो हमें आराम से निकालने ही होंगे, चाहे वो हाउसवाइफ हो और एक स्टूडेंट है जिसके पास जॉब वगैरह नहीं करनी, जिसे सिर्फ पढ़ना ही है, तो उसे तो मैं कहूँगी सात से आठ घंटे वो ज़रूर exam के लगाए। देखो आगे आने वाले टाइम में वैकेंसी आने वाली है, तो इसीलिए अभी अच्छे से तैयारी करके ज़रूर निकाल लो, मैं तो कहूँगी। और इंग्लिश हिंदी है, उनमें ऐसे ऐसे अल्टरनेटिव डेज ले लो, आज इंग्लिश की तैयारी करनी, कल हिंदी की करनी है, परसों इंग्लिश की करनी है, उससे नेक्स्ट डे हिंदी की करनी है। ऐसे अल्टरनेटिव डेज बनाने से हमें बोरिंग भी नहीं लगेगा। और एक दिन में दो सब्जेक्ट ज़रूर करो। दो सब्जेक्ट करने से क्या होगा कि ये ना हम अच्छे से उसको टाइम भी दे पाएंगे। अगर मान लो दो ही सब्जेक्ट है हमारे पास काम करने को, मान लो आज मैंने इंग्लिश लिया और ईवीएस लिया, ठीक है, दो घंटे इंग्लिश के, दो घंटे ईवीएस का, तो ctet के लिए इतना करना इनफ है। और अपने जो कॉन्सेप्ट है उसको थोड़ा सा क्लियर करके ज़रूर चलना है। तो इसी तरह अगर हम थोड़ा सा भी अच्छे से कर लेंगे ना, थोड़ी सी प्रैक्टिस कर लेंगे, टाइम मैनेजमेंट कर, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर लगाकर, मॉक टेस्ट लगाकर हमारे जो कॉन्सेप्ट है उनको मजबूत कर लेंगे, फिर हमें आगे है वो दिक्कत नहीं होगी। हमारा टाइम मैनेजमेंट करना ज़रूरी है, क्योंकि देखो exam में ऐसा ही होता है, हमारे उस वक्त exam का प्रेशर होता है और उस वक्त हम इतना हड़बड़ाहट में क्या होता है, सही चीज़ को गलत कर आते हैं, और जब हम आकर देखते हैं आंसर की चेक करते हैं तो हम खुद पछताते हैं कि कितना इजी क्वेश्चन है वो हमें गलत कर दे। वो सब किसके थ्रू होता है, वो सब रिवीजन के थ्रू होता है, जिसको हम अच्छे तरीके से ठीक कर सकते हैं। और मैं ये कहूँगी कि एक दिन में आधा घंटा ही सही, देखो इसके लिए ज़्यादा ज़रूरी नहीं है, ज़्यादा टाइम दो, वो है पैडागोजी। पैडागोजी आपको पता है <clears throat> हर सब्जेक्ट के अंदर आने हैं, चाहे वो इंग्लिश हो, हिंदी हो, मैथ हो, ईवीएस हो, सीडीपी हो। थोड़ा पैडागोजी है वो आधा घंटा करो, ज़्यादा मत करो, क्योंकि देखो उसमें हमें जो नेगेटिव पॉइंट है उनको कैसे पकड़ते हैं और एक जो रियल क्लास सिचुएशन होती है उसको कैसे हैंडल करते हैं उस चीज़ के बारे में बताया गया है। तो ये भी आप प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर और मॉक के थ्रू करो, क्योंकि देखो इसमें कोई पढ़ने और रटने वाली चीज़ नहीं है, बस एक थोड़ी सी बेसिक कॉन्सेप्ट हमारा क्लियर होना चाहिए और जो रियल लाइफ में सिचुएशन में होती है उन चीज़ों को करके चलना है। और देखो पैडागोजी एक ऐसा सब्जेक्ट है, ऐसी चीज़ है, सब्जेक्ट तो नहीं कहूँगी इसे मैं, पैडागोजी एक ऐसा है जिसके थ्रू हम अपने मार्क्स को है वो नेगेटिव होने से बचा सकते हैं और हमारे मार्क्स है वो improvement की तरफ ही जाएंगे। तो पैडागोजी है उसको जरूर करो, जरूर। वो इसलिए है क्योंकि हर सब्जेक्ट के अंदर आना ही आना है और इसको कोई रटा नहीं जा सकता, उसे केवल समझा ही जा सकता है, ठीक है।
और आप अलग अलग सब्जेक्ट कोई भी आप यूट्यूब चैनल से आप कहीं से भी आप एक एक मैराथन ज़रूर देख लो। वो पाँच पाँच सात सात घंटे की जो मैराथन होती है ना पर पर सब्जेक्ट की तो आप वो देख लोगे तो उससे भी आपको बहुत हेल्पफुल मिलेगी मैराथन के थ्रू। और जो सीडीपी है सीडीपी में जो मेन मेन जो थ्योरी है ना, जैसे कोलबर्ग हो गया, प्याजे हो गया, वाइगोत्स्की हो गया, इनके हमें थ्योरी है, ये थोड़ा सा अच्छे तरीके से करके जानी है। क्योंकि देखो, अभी पहले ये क्वेश्चन आते थे कि संज्ञानात्मक विकास पर किसने बोला, कॉग्निटिव डेवलपमेंट पर किसने बोला, प्ले वे मेथड किसका है, ये सब देते थे। ये थोड़ा सा इजी मेथड था, इजी तरीका था क्वेश्चन देने का, बट अब थोड़ा टाइम के साथ साथ है इसमें चेंज आ चुका है, अब थोड़ा सा अच्छे लेवल का क्वेश्चन पूछते हैं। तो इसलिए हमारे जो सीडीपी है उसमें जो हमें थ्योरी पार्ट है ना, उसको थोड़ा सा अच्छे करके जाना है, ठीक है। पेडागोजी का मैं आपको बता चुकी हूँ कि पेडागोजी वो सब सब्जेक्ट में कॉमन है, तो उस पर थोड़ा सा एक दिन में आधा घंटा कर लो, वो ज़्यादा करने की ज़रूरत नहीं, क्योंकि वो हमारे बेसिक मैनर्स के जो रियल लाइफ सिचुएशन होती है एक स्कूल के अंदर, एक क्लास के अंदर, और चाइल्ड सेंटर्ड education उसके बारे में बताया गया है। तो ये सब चीज़ें हैं वो पेडागोजी के थ्रू करेंगे। देखो हमें ना ऐसे नहीं है कि हाँ हमें सब कुछ ऐसा करना है कि हमें बार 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 CTET देना है, तो ये सब चीज़ें तो हमें करना नहीं, एक बार में देना है। तो अपने 90 प्लस MARKS लाकर उसको साइड में करो, फिर आगे जो exam की तैयारी होगी उनके ऊपर हमें अपना अच्छे से ध्यान देना है। और देखो ये ना जो ctet का exam होता है ये बेसिक मैनर्स पर आता है, क्योंकि हमारे हमारी जो बेसिक कॉमन सेंस होती है ना उसको चेक किया जाता है कि हमारी बेसिक कॉमन सेंस है वो कैसी है। तो ये सब चीज़ है वो आप मॉक के थ्रू ही कर सकते हो। अभी थोड़ा फेस्टिवल टाइम है, थोड़ा सा अपने आप को रिलैक्स करो और अपने आप को लग जाओ। अब बस हमारे पास टाइम बहुत लिमिटेड रह चुका है और इस exam में के निकाल कर हमें अपने आगे कंपटीशन की तैयारी करनी है। और इसके बाद मैं आप लोगों को कहूँगी कि एक दिन में एक पैसेज ज़रूर सॉल्व करो। इंग्ल-, आज इंग्लिश का करो, कल हिंदी का करो, परसों इंग्लिश का करो, नेक्स्ट डे फिर हिंदी का करो। पैसेज करने से क्या होगा कि हमारी जो स्पीड है वो गेन होगी और हमारी improvement होगी। क्योंकि क्या होता है कि हम जब exam के अंदर एकदम पैसेज देखते हैं तो हम ये देखते हैं कि हाँ इतना बड़ा है, ये कैसे होगा, कैसे होगा, कैसे होगा, हमारा टाइम ज़्यादा लगेगा क्योंकि हमारी उसकी प्रैक्टिस नहीं होती। तो हम प्रैक्टिस अगर हम रोज़ रोज़ आज इंग्लिश का, कल हिंदी का, परसों इंग्लिश का, अगर नेक्स्ट डे हिंदी का करेंगे, ऐसे ऐसे पूरे हफ्ते करेंगे तो हमारे एक महीने के अंदर देखो कितने सारे हम सॉल्व कर चुके होंगे अपने पैसेज को।
तो exam के अंदर हमारा टाइम भी कम लगेगा क्योंकि हमने उनकी बहुत ज़्यादा प्रैक्टिस कर ली है। तो ये सब स्ट्रेटेजी है जिसके थ्रू हम अपने मार्क्स है वो improvement कर सकते हैं। और ctet है वो कोई बहुत बड़ी चीज़ भी नहीं है, तो उस पर इतना ज़्यादा पैनिक होने की ज़रूरत नहीं है और नेगेटिव मार्किंग भी नहीं है। तो अपने आप को सेंटर माइंड करके एकदम अच्छे से रिलैक्स होकर एक महीने तैयारी कीजिएगा, जिससे आपके 120 प्लस मार्क्स इजीली क्रैक इजीली ला सकते हैं और exam को क्रैक कर सकते हैं। अगर आप लोगों की कोई क्वेरी है तो आप लोग कमेंट कर सकते हैं और जो लोग नए हैं मैं वो मेरे साथ जुड़ सकते हैं। प्लीज़ मेरी video को ज़्यादा से ज़्यादा like शेयर एंड subscribe कीजिएगा। Thank you and bye.